क्या दूसरी प्रेगनेंसी में पहले बच्चे को <clears throat> ब्रेस्ट फ़ीड कराने से मां की सेहत पर भी आ, कुछ असर पड़ता है? यानी कि आ, किसी ने कमेंट में हमसे ये पूछा, डियर फ्रेंड्स, कई महिलाएँ प्रेगनेंसी के दौरान भी बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग कराती है, बात भी सही है, लेकिन क्या यह सुरक्षित है? जी हाँ, किसी को यह पता नहीं होता है, किसी को कोई डर से जो है आ, मतलब ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करवाती है या फिर किसी की बातों में आके। जी हाँ डियर फ्रेंड्स, मां बनना किसी भी महिला के लिए खूबसूरत एहसास की तरह होता है। स्तनपान कराने के दौरान मां और बच्चे के बीच गहरा भावनात्मक संबंध बन जाता है। बिल्कुल सही है। ऐसे में किसी भी मां के लिए स्तनपान की आदत छुड़वा पाना काफी मुश्किल हो जाता है। डियर फ्रेंड्स, कई बार महिलाएँ प्रेगनेंसी के दौरान भी अपने पहले बच्चे को स्तनपान कराना जारी रखती है, जो मां की सेहत के लिए my dear friends बहुत ही खतरनाक हो सकता है। जी हाँ, इसी टॉपिक पर आज का हमारा वीडियो है। नमस्कार, मैं डॉक्टर परवेज आलम। जी हाँ, जिसने मेरे चैनल Gh Care को सब्सक्राइब नहीं किए हैं डियर फ्रेंड्स, सबसे पहले हमारे चैनल Gh Care को सब्सक्राइब करो और घंटे का बटन दबा दो ताकि वीडियोस रोज आपको मिलता रहे। गर्भावस्था के दौरान स्तनपान जारी रखने या बंद करने का फैसला जो है ये आपको खुद से नहीं लेना है, ये आपको डॉक्टर ही आपको इसका परामर्श दे सकता है, क्योंकि इससे जुड़ी हुई तमाम तरह की समस्याएँ हर महिलाओं में अलग-अलग हो सकती है। जी हां, जैसे अगर बात करें पोषण की आवश्यकता, प्रेगनेंसी के दौरान बच्चे जो होते हैं यानी कि भ्रूण और मां दोनों को ही ज्यादा पोषण की आवश्यकता होती है। अगर महिला अपने बच्चों को स्तनपान कराना जारी रखती है तो इससे मां के शरीर में पोषक तत्वों की कमी आ सकती है, जो जन्म लेने वाले बच्चे के लिए बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है। अब जानो, गर्भावस्थ मतलब गर्भाशय पर दबाव पड़ना भी हो सकता है। जैसे स्तनपान कराने से शरीर में ऑक्सीटोसिन नामक हार्मोन बनता है जो गर्भाशय पर दबाव डाल सकता है। इसके कारण महिला के शरीर को ज्यादा नुकसान तो नहीं होता, लेकिन जिन महिलाओं की प्री टर्म लेबर से, से समस्या रह चुकी है उन्हें ध्यान देने की तो सख्त आवश्यकता होती है। हाँ, प्रेगनेंसी के दौरान हार्मोन्स में उतार चढ़ाव आने से स्तन के दूध के स्वाद और संरचना में भी बदलाव आ सकता है। जी हाँ, इसके कारण ब्रेस्ट मिल्क के प्रोडक्शंस में कमी आ सकती है, जो स्तनपान कराने वाले बच्चे के लिए परेशानी का सबब बन सकता है। एक देखो, पर्याप्त आराम नहीं मिल पाना, यह भी एक कारण हो सकता है। यानी कि प्रेगनेंसी में स्तनपान कराना कुछ महिलाओं के लिए शारीरिक और भावनात्मक रूप से तनावपूर्ण हो सकता है। इस दौरान हार्मोन्स में बदलाव आने के कारण स्तनपान कराने में परेशानी थोड़ी बहुत आती है। इसके साथ ही महिला को ज्यादा कमजोरी और थकान होने जैसी तमाम तरह की समस्याएँ भी आ सकती है। जी हां, अब देखो, प्रेगनेंसी के दौरान ब्रेस्ट फ़ीड कराना कैसे बंद करो? मतलब ये तो आप जान गए कि प्रेगनेंसी के दौरान जो है ब्रेस्ट फ़ीड कराना नुकसानदायक है। अब सवाल यहाँ ये उठता है कि प्रेगनेंसी के दौरान जो है हम अपने बच्चों का breastfeeding कराना कैसे बंद करें, इसको जानो। देखो, <clears throat> सबसे पहली है कि धीरे धीरे आदत छुड़ाना, अचानक स्तनपान बंद करना मां और बच्चे दोनों के लिए मुश्किल हो सकता है। अचानक आदत डालने के बजाय कुछ हफ्तों में धीरे धीरे दूध छुड़ाने की आदत को डालें। साथ ही रोज स्तनपान कराने की संख्या जो है उसमें धीरे धीरे कम करते चले जाना है। उसके बाद है आहार में बदलाव करें। स्तनपान के अलावा पोषण के अन्य स्रोत भी चुने जा सकते हैं बच्चों के लिए, जैसे कि फार्मूला मिल्क या ठोस आहार है। बच्चे की उम्र के आधार पर ये होता है। बच्चे को स्तनपान की आदत छुड़ाने के लिए धीरे धीरे इन तमाम तरह की चीजों को देना आप शुरू कर सकते हो, ठीक है। देखो नेक्स्ट है बच्चे को ध्यान भटकाना है। जब बच्चा स्तनपान कराने की जिद करे तो खेल खिलौने वगैरह सब जो है या अन्य चीजों से उनका ध्यान भटकाने की कोशिश करें। इसके साथ ही बच्चे को पर्याप्त हाइड्रेट रखें, जी हाँ, क्योंकि इससे बच्चे को बार बार दूध की जरूरत बिल्कुल नहीं पड़नी चाहिए। समझ में आ गया? तो I hope दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगे तो ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करो। तब तक हमारे वीडियोस पर बने रहो। जय हिंद, जय भारत।